आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं रत्नेश सोनी। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि आयुष्मान भारत और जन औषधि जैसी योजनाओं से गरीब और मध्यम वर्ग के परिवारों को इलाज में करोड़ों रुपए की बचत हुई है। उन्होंने कहा कि सरकार ने देश के हर जिले में एक मेडिकल कॉलेज खोलने और सबके लिए मेडिकल शिक्षा उपलब्ध कराने का जो फैसला लिया है, उससे अगले दस वर्षों में देश में डॉक्टरों की संख्या काफी बढ़ जाएगी। आज गुजरात के भुज में एक सुपर स्पेशलिटी अस्पताल का वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से उद्घाटन करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि गरीब लोगों को किफायती दरों पर सबसे बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराना स्वास्थ्य प्रणाली पर उनके भरोसे को मजबूत करता है। केंद्र सरकार Ayushman Bharat health and wellness योजना की चौथी वर्षगांठ के अवसर पर टेलीफोन परामर्श सुविधा ई संजीवनी के एक लाख केंद्रों का कल उद्घाटन करेगी। एक ट्वीट में स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने कहा कि अब आम नागरिक भी देश के बड़े चिकित्सकों से परामर्श ले सकेंगे। उन्होंने कहा कि सरकार आयुष्मान भारत के माध्यम से प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल नेटवर्क को मजबूत कर रही है। देश में अब तक एक लाख सत्रह हजार से अधिक स्वास्थ्य केंद्र संचालित किए जा रहे हैं। राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के अंतर्गत एक सौ छियासी करोड़ तीस लाख से अधिक कोविड टीके लगाए गए। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि कल छह लाख छियासठ हजार टीके लगाए गए। इसी दौरान नौ सौ उनचास नए मामलों की पुष्टि हुई। स्वस्थ होने की दर अंठानवे दशमलव सात छह प्रतिशत है। देश में अब तक तिरासी करोड़ ग्यारह लाख कोविड नमूनों की जांच की गई। पिछले 24 घंटों के दौरान तीन लाख सड़सठ हजार नमूनों की जांच की गई। केंद्र सरकार ने राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को अब तक एक लाख बानवे करोड़ सत्ताईस लाख से अधिक कोविड टीके निःशुल्क उपलब्ध कराए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि बीस करोड़ उनसठ लाख टीके अब भी उनके पास शेष हैं। केंद्रीय विद्यालय संगठन ने विशेष प्रावधानों के तहत प्रवेश पर रोक लगा दी है। इन विशेष प्रावधानों में सांसद कोटे से प्रवेश में शामिल हैं। केंद्रीय विद्यालय संगठन के दिशा निर्देशों के अनुसार अगले आदेश तक विशेष प्रावधानों के अंतर्गत विद्यार्थियों का प्रवेश रोकने का निर्णय लिया गया है। अब तक प्रत्येक सांसद और प्रत्येक कलेक्टर स्कूल प्रबंधन समिति के अध्यक्ष के रूप में अपने कोटे से केंद्रीय विद्यालय में विद्यार्थियों का प्रवेश करा सकते थे। ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर ने मुख्यमंत्री विद्युत बिलों में राहत योजना 2022 के अंतर्गत ग्वालियर में हितग्राहियों को विद्युत बिल माफी के प्रमाण पत्र वितरित किए। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार द्वारा विद्युत उपभोक्ताओं के इकतीस अगस्त 2020 तक के एक किलोवाट के विद्युत बिल माफ कर दिए हैं। माफ हुए बिलों के प्रमाण पत्र उपभोक्ताओं को घर घर जाकर दिए जाएंगे। उन्होंने बताया कि योजना के अंतर्गत प्रदेश के अट्ठासी लाख बिजली उपभोक्ताओं को छह हजार चार सौ चौदह करोड़ बत्तीस लाख रुपए की राहत दी गई है। इससे आर्थिक रूप से कमजोर बिजली उपभोक्ताओं को सीधा लाभ मिलेगा।
केंद्रीय रेलवे एवं संचार इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव दो दिवसीय दौरे पर आज शाम खजुराहो आएँगे। निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार केंद्रीय मंत्री दिल्ली से प्रस्थान कर शाम छह बजकर बीस मिनट पर खजुराहो एयरपोर्ट आएँगे, जहाँ वे शाम सात बजे रेलवे गेस्ट हाउस अधिकारियों के साथ मीटिंग करेंगे। केंद्रीय मंत्री कल Jhansi Khajuraho national railway highway मार्ग का अवलोकन करेंगे। वे कल ही महाराजा छत्रसाल कन्वेंशन सेंटर खजुराहो में जिला अधिकारियों, ज़िले के सांसद एवं विधायकों से विकास कार्यों पर चर्चा के साथ ही अन्य कार्यक्रमों में भी शिरकत करेंगे। आज गुड फ्राइडे है। प्रभु ईसा मसीह को सलीब पर चढ़ाए जाने की स्मृति में यह दिन मनाया जाता है। इसी दिन प्रभु यीशु ने मनुष्यता को पापों से मुक्ति दिलाने के लिए अपना जीवन उत्सर्ग किया था। गुड फ्राइडे पर लोग मानवता और आपसी भाईचारे को सुदृढ़ करने का संकल्प लेते हैं। प्रभु यीशु के पुनर्जीवित होने के उपलक्ष्य में रविवार से ईस्टर समारोह शुरू हो जाएँगे। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आज गुड फ्राइडे पर ईसा मसीह के साहस और बलिदान को याद किया है। एक ट्वीट संदेश में उन्होंने कहा कि प्रभु यीशु के सेवा और भाईचारे के आदर्श मानव जाति के पथ प्रदर्शक बने रहेंगे। अब कुछ समाचार संक्षेप में। टीकमगढ़ कलेक्टर ने ज़िले में सार्वजनिक हैंडपंपों से अतिक्रमण हटाने के निर्देश दिए हैं। नर्मदापुरम ज़िले में स्थित सतपुड़ा टाइगर रिज़र्व में वन और वन्य प्राणियों की सुरक्षा के लिए अब ड्रोन से नज़र रखी जाएगी। मलेरिया के मच्छर और लार्वा की रोकथाम के लिए आगरमालवा में पानी एकत्रित होने वाले स्थानों पर दवाई का छिड़काव करने के निर्देश दिए गए हैं। गेहूँ उपार्जन के लिए बैतूल ज़िले में इक्यानवे खरीदी केंद्र बनाए गए हैं। ज़िले में समर्थन मूल्य पर लगभग दो लाख टन गेहूँ खरीदने का लक्ष्य रखा गया है। आईपीएल क्रिकेट में आज सनराइजर्स हैदराबाद का मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स से होगा। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।